नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS news live. खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। दुर्घटना में पुलिसकर्मी की मौत, विवाद में बीच बचाव करना पड़ा भारी, 4,29,000 की ठगी। अब देखते हैं खबरें विस्तार से। वाड़ी थाना क्षेत्र में सड़क दुर्घटना का शिकार हुए पुलिसकर्मी की उपचार के दौरान मौत हो गई। मृतक नवनीत नगर अमरावती रोड निवासी हैं। मृतक पुलिसकर्मी का नाम राजेंद्र शेषराव चौरे बताया गया है। राजेंद्र नागपुर पुलिस मुख्यालय में कार्यरत थे और मूलतः काटोल के रहने वाले थे। 28 जून की रात 10 बजे के दौरान वे अपनी मोटरसाइकिल से ड्यूटी से घर लौट रहे थे। अमरावती रोड पर दत्तावाड़ी परिसर में चार पहिया वाहन चालक ने उनकी गाड़ी को जोरदार टक्कर मार दी और फरार हो गया। जख्मी हुए राजेंद्र को उपचार के लिए निजी अस्पताल में भर्ती किया गया। रविवार की शाम उन्होंने दम तोड़ दिया। पुलिस ने अज्ञात आरोपी वाहन चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच आरंभ कर दी है। दूसरी खबर, दोस्त के साथ हुए झगड़े में बीच बचाव करना एक युवक को भारी पड़ गया। 5 युवकों ने उसके घर में हमला बोल दिया। उस युवक को मारपीट कर बुरी तरह जख्मी कर दिया गया। प्रतापनगर पुलिस ने गोरल्ले लेआउट निवासी नितिन सत्यप्रकाश ठाकुर की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। आरोपियों में कामगार कॉलोनी सुभाष नगर निवासी रितेश सोनारे, पंकज बनिया और उनके 3 अज्ञात साथियों का समावेश है। नितिन के दोस्त दीपक तिवारी का रितेश के साथ विवाद हुआ था। रविवार की रात 10:30 बजे के दौरान नितिन और दीपक चाय की टपरी पर बैठे थे। इसी दौरान रितेश और पंकज वहां पहुंचे, दीपक से विवाद करने लगे। नितिन ने बीच बचाव कर मामला शांत करने की कोशिश की। रात 1 बजे के दौरान रितेश और पंकज अपने 3 साथियों को लेकर नितिन के घर जा पहुंचे। तलवार की मूठ से नितिन की पीठ पर वार कर जख्मी कर दिया। मारपीट कर आरोपी फरार हो गए। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है। तीसरी खबर, कूलर खरीदने के नाम पर साइबर ठगों ने एक व्यापारी को 4,29,000 रुपए का चूना लगा दिया। पुलिस ने लश्करी बाग निवासी राजेंद्र अवतार सिंह की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। राजेंद्र मैगी कूलर शॉप के संचालक हैं। उन्होंने अपनी कूलर की ऑनलाइन बिक्री के लिए इंडिया मार्ट नामक साइट पर खाता शुरू किया था। उस पर अपना मोबाइल नंबर भी डाल रखा था। 4 से 9 जून के बीच साहिल कुमार और मंजीत सिंह नामक आरोपियों ने राजेंद्र को फोन किया। उन्हें बताया कि कंपनी के 5 कूलर खरीदने हैं। उनसे कूलर का कोटेशन लिया और ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए अपना खाता लिंक करने को कहा। उन्हें अलग अलग पेटीएम नंबर दिए गए। आरोपियों ने राजेंद्र को बातों में उलझाए रखा और उनके खाते से 4,29,000 रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर कर लिए। राजेंद्र ने छानबीन की तो धोखाधड़ी का पता चला। अब वक्त हो चला है एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।